हेलो class 10th स्टूडेंट्स, आज चलिए हम एक पोएम जिसका नाम है the ball poem उसको स्टार्ट करते हैं। और इसके जो पोएट है नाम है जॉन बैरीमोर। पोएम थोड़ा सा दार्शनिक वाली है, आपको सोचने के लिए बाध्य करने वाली। और इसमें क्या-क्या बातें पोएट ने कही है, इसके पहले हम चलिए उसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। A boy loses a ball, he is very upset. एक लड़का जिसकी बॉल खो गई है और वो बड़ा बॉल खो जाने के कारण बहुत अपसेट है। A ball doesn't cost much, वैसे तो बॉल की बहुत ज़्यादा कीमत नहीं होती है। Nor is it difficult to buy another ball, और ना ही इतना कोई परेशानी है कोई नई बॉल ख़रीदने में, हर जगह अवेलेबल होती है, आप कहीं से भी ख़रीद सकते हो। Why, why then, uh, is the boy so upset? तो फिर सवाल ये उठता है कि बच्चा अपसेट क्यों है, इतना परेशान क्यों है। Read the poem to see what the poet thinks has been lost. Poet इसमें बताता है कि बच्चे का क्या खो गया है वो, है ना, and what the boy has to learn from the experience of losing something. और बच्चे के, बच्चे को इस खो जाने के अनुभव का जो, उसको जो खो जाने का जो अनुभव होता है उससे बच्चा क्या सीखता है। चलिए पोएम देखते हैं क्या है। What is the boy now who has lost his ball? What, what is he to do? I saw it go merrily bouncing down the street and then merrily over. There it is in the water. But ल-, क्या करेगा वो लड़का जिसने अपना बॉल खो दिया है, अब वो क्या करेगा? मैंने देखा उसको, ब-, बॉल को, जो कि उछलता हुआ सड़क पर आगे बढ़ा और देन कूद उछलता उछलता वो सीधा पानी में जाकर गिर गया। No use to say oh there are other balls. अभी तो ये बोलना कोई मतलब नहीं रखता कि अरे बहुत सारे बॉल होते हैं, दूसरे बॉल भी हैं। And ultimate shaking grief fixes the boy, क्योंकि अभी तुरंत बॉल पानी में गई है, खोई है, इसलिए वो बेचारा सदमे में है, है ना, थोड़ा कांप रहा है। एज ही स्टैंड, uh, रिजिड, उस एकदम बिल्कुल ही, uh, सदमे में सख्त होकर खड़ा है, कांप रहा है। Staring down all his young days, uh, with the harbour where his ball went. और वो उस, uh, इसको घाट को या हार्बर जो होता है बंदरगाह जहाँ पर जहाज आकर रुकती हैं, वहाँ पर ये एक बहुत दिनों से वहाँ रहता था और आज उसने देखा कि उसकी बॉल जो है उछलती हुई पानी में जा गिर गई और बह गई।
I would not intrude on him. Poet जो है दूर खड़े होकर ये सारा तमाशा देख रहा है, वो बीच में इंटरफियर नहीं करना चाहता। A dime another ball is worthless. अभी तो इसको ये बोलना कि नया बॉल होगा, कोई दूसरा बॉल भी मिल जाएगा तुमको, बेकार है। Now he senses first responsibility in the world of possession. पहली बार उसे पता चलती है कोई चीज़ अपनी होती है और जब वो खो जाती है तो हम उसे कैसा महसूस करते हैं। People will take balls, ball will be lost always, little boy. ये बताना उसको बेकार है कि बच्चे बहुत बॉल होती हैं, अगर एक बॉल खो ही गई तो क्या हो जाएगा, फिर मिल जाएगी तुमको। And no one buys a ball back. लेकिन वो बॉल जो पानी में जाकर गिरी, वो बॉल तो इसको कभी भी वापस दूसरी मिलेगी, वो बॉल वापस नहीं मिलेगी उसको। इसलिए पोइट ये वर्ड जो है वर्ल्ड ऑफ पोजेशन जो है वो शब्द इस्तेमाल करता है और कहता है कि जो चीज़ आपके पास आपकी है और वो खो गई तो दोबारा वो चीज़ आपको नहीं मिलेगी। बहुत सारी दुनिया की कड़वी सच्चाई भी इससे जुड़, जुड़ी हुई है, जिसमें क्या है कि हमारे जैसे हम एक दुखद दुखद बात ये भी है कि परिवार बहुत बड़ा होता है, कोई अगर खो जाए, किसी की डेथ हो जाए, जैसे दादी हैं, दादा हैं या कोई और नियर एंड डियर किसी की डेथ हो जाती है, तो वापस तो वो नहीं आ सकते, है ना। वो आपके थे और अब वो वापस नहीं आते। वो जो दुख आपको मिलता है उसका कोई इलाज नहीं है, उसका कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है। ये चीज़ बच्चा यहाँ सीखता है कि एक चीज़ जो खो गई, उससे दूर चली गई, वो उसको वापस नहीं मिलेगी। तो उसके बिना रहने की आदत आपको डालनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये कहता है people will take ball, ball will lost always. ये तो खो, खोती रहेगी बॉल तो कहीं खो जाएगी। Little boy, and no one buys a ball back. और वो बॉल तो कोई भी खरीद के वापस नहीं ला सकता। जो चीज़ एक बार बिछड़ गया वो आपको दोबारा नहीं मिलेगा। मनी इज़ एक्सटर्नल, पैसा तो बाहरी चीज़ होती है, वो, वो उन चीज़ों को नहीं खरीद सकती जो आप, जिसके लिए आप तड़प रहे हो, जिस जो चीज़ आप चाहते हो, है ना। ही इज़ लर्निंग, वो सीखता है। क्या सीखता है? Well behind his desperate eyes the epistemology of loss. ये जो एक ज्ञान मीमांसा उसको मिल रही है, ज्ञान मिल रहा है, क्या मिल रहा है वो? कि जो चीज़ खो गई वो उसको वापस चाहे आप कितना भी चाहो, रो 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 पटको जो भी हो, लेकिन वो चीज़ आपको वापस नहीं मिलेगी। How to stand up. अब सवाल ये उठता है कि जो चीज़ वापस नहीं मिलेगी तो उसके बाद आप क्या करोगे? तो अपने आप को संभालो, कैसे स्टैंड अप करना है, दोबारा कैसे खड़े होना है, वो सीखना है। Knowing what every man must one day know और ये चीज़ हर व्यक्ति को एक न एक दिन सीखना पड़ता है। And most knows many ways how to stand up और बहुत सारे लोग जानते हैं knows many days how to stand up और बहुत लोगों को उससे रिकवर करने में कई दिन लग जाते हैं, महीने और साल भी लग जाते हैं, है ना, उससे रिकवर करने में। जो चीज़ बिछड़ गई वो आपको वापस नहीं मिलेगी और आपको पता है कि आप कितना भी उसके लिए रो या दुखी हो या परेशान हो, वो चीज़ आपको वापस नहीं मिलेगी। तो आपको ये चीज़ सीखना पड़ेगा कि उसके बिना मैं कैसे रहूँ, और अगर नहीं सीखोगे तो फिर आपकी ज़िंदगी बहुत कठिन हो जाएगी। तो ये दो बातें हम सीखते हैं कि कोई चीज़ मेरी अपनी है, ये चीज़ हम सीखते हैं कि ये मेरी अपनी थी, वो खो गई। फिर खो गई उसके बाद हमें क्या करना है, ये भी हमें सीखना होता है कि जो चीज़ अगर जिसके बारे में हमें पता है कि ये हमें वापस नहीं मिलने वाली कोई चीज़, जो चीज़ हमारी बहुत, सपोज़ आपको बहुत प्यारी थी वो चीज़ और वो आपसे खो गई, आपसे दूर चली गई, तो उसके बिना रहने की आदत भी हमें सीखनी पड़ेगी, तभी नहीं तो जीवन बहुत ही कठिन हो जाएगा। ये तो है पोएम जो कि पोएट आपको बताना चाह रहा है, जो बातें, दो बातें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो वर्ल्ड ऑफ पोजीशन की चीज़ में हमारी है, ये सीखते हैं हम कि ये चीज़ मेरी है, और फिर जब अपनी चीज़ भी आपसे छीन जाती है उसके बाद आपको कैसा फील होता है और फिर कैसे आप उसको, उसको झेलते हो, है ना, उस, उस सिचुएशन को कैसे हैंडल करते हो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, है ना। तो ये सब चीज़ें पोइट जो है इस पोएम के के थ्रू माध्यम से आपको सिखा रहा है। वैसे इसमें कोई राइम स्कीम नहीं है पोएम में, आप देख लीजिए, ball go then water ball by boy down where him, कहीं पर ये राइम नहीं हो रहा है पोएम, ठीक है। इसके साथ ही साथ जो इमेज यूज़ हुई है बॉल की, तो कई चीज़ें रिप्रेजेंट कर रहा है बॉल जो है। एक तो वर्ल्ड ऑफ पोजीशन बता रहा है, उसके बाद बॉल ये भी रिप्रेजेंट कर रहा है कि जब वो आपके हाथ से छीन जाता है फिर आपको कैसा लगता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें, और मनी, पैसा जो है वो क्या है, आपको मनी is external, पैसा जो है वो बाहरी चीज़ होती है, उससे आप ज़्यादा कुछ नहीं कर, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है जैसे आपकी जितनी भावनाएं होती हैं उसको आप पैसे से आप नहीं खरीद सकते, है ना। तो ये सब चीज़ें भी ये पोएम आपको सिखाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट चैप्टर करेंगे। पोएम मुझे, मैं, मुझे लगता है पोएम आपको ज़रूर समझ में आ गया होगा। जो बेसिक बातें पोएट ने बताने की कोशिश की है पोएम के थ्रू वो भी आप समझ गए होंगे। पोएम को वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब भी कीजिए और शेयर भी कीजिए। Thank you very much.